नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जैडोनेस टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, जैडोनेस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और जैडोनेस टैबलेट की वज़से क्या साइड और यह भी डिस्कस करेंगे कि जैडोनेस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, जैडोनेस टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर सामान्य जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए जैडोनेस टैबलेट का उप्यो होने पर आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए Zadonis टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर, त्वचा पर एलर्जी होने पर, त्वचा पर रैशेस और त्वचा पर खुजरी होने पर भी डॉक्तर Zadonis टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। Zadonis एक ब्रैंड नेम है। Zadonis टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है। Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Zadonis टैबलेट की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Zadonis टैबलेट की वज़ह से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्ती आने का मन होना आदी side effects Zadonis टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की Zadonis टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है। Zadonis टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर डॉक्तर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को Zadonis टैबलेट को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की Zadonis टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। Zadonis टैबलेट के साथ शराप का सेवन नहीं करना चाहिए और Zadonis टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है। क्योंकि Zadonis टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है। क्योंकि Zadonis टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि Zadonis टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Zadonis टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Zadonis टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकती हैं।